असलाम अल्यकुम आज वारी वीडियो के अंदर हम लोग एक्जैम्पल और प्रैक्रिस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे जो के बेस्ट करता है और एक्विलेंट निकालने के लिए इसमीन के टोटल डिस्टन्स कितनी है आर एक्विलेंट और एक होता है हमरे पास आर नेट तो आर नेट भी हम एक्विलेंट को ही कहते हैं अगर कहीं आर नेट लिखा वाज है या आर एक्विलेंट लिखा वाज है तो बात एक ही होती है तो आज हम देखेंगे कि हम अपना सवाल किस तरह सॉल्व कर सकते हैं तो चलिए start नहीं आप आज की वीडियो तो आज वाजी वीडियो के अंदर हमने सिरीज और पैलल कॉम्बिनेशन को देखना है कि कौन सा सिरीज कॉम्बिनेशन होता है कौन सा parallel combination होता है तो आज हमने यही काम करना है तो सबसे पहले एक मर्दब आपने करना यह है कि figure को analyze कर लिया देख लिया देन इसके बाद आपने एक point mark कर लिया और beginners जो के भी नहीं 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 सीख रहे है जैसे कि यह point देखें end to end joint है its mean के series के अंदर है और series के अंदर resistor हमेशा sum किया जाता है ठीक है तो its mean के अगर मैं इसको लिखना चाहूं तो मैं इसे r prime नाम देता हूं तो 5 प्लस 1 यह हमारे पास series में है तो इसे मैंने नाम देए 6 6 ohm का बन गया तो इससे पहले अगर आप लोग लिखना चाहें यह भी लिख सकते हैं कि 5 ohm and 1 ohm resistance are in series ठीक है तो यह बता सकते हैं कि यह series के अंदर हमने इस तरह sum कर दिया then आपने हर बार एक circuit draw करना होगा ठीक है तो इस तरह हमने circuit draw कर लिया and इस तरह हम यह combination आ गया और जो हमने इस combination को जो solve किया है इसकी जगह हम एक resistance लगा दिंगे ठीक है जो किस point पर होगी किस point हमने यूं लगा दी तो एक resistance कौन से लागए यह के लाएगा R' जो कि हमने find किया है 6 ohm ठीक है तो चलिए अब हम अगला question करें अगला question का मतलब इससी को solve करते हैं आगया अब आपने देखा कि यह combination है यह दोनों resistance यह किस के अंदर है यह parallel combination के अंदर है हमारे पास क्यूं कैसे पता किया कि यह एक lag है यह common है और यह लग की common है तो सबसे पहले इंग को solve पर लेते हैं जिसकी value 6 और 3 है हम यहाँ पर लिखते हैं 6 ohm and 3 3 ohm are in parallel parallel का sign यह होता है तो simple मैंने यह बना दिया देन इसको solve पढ़ना है मैंने इसको r double prime का नाम दे दिया ठीक है तो parallel को solve पढ़ने का simple तरीका यह होता है कि जो resistance होते हैं उनको multiply करवाद है r1 r2 upon r1 plus r2 ठीक है जो कि इसकी simplified form है तो आपके पास value 6 into 3 upon 6 plus 3 जो के बराबर होती है 18 upon 9 आगया हमारे पास तो in short 2 ohms आगया हमारे पास ठीक है तो r prime हमारे पास क्या आगया तो अब दुबारा हमने circuit को draw करना है इस circuit को लेके चलना है हमने इस circuit को लेके चलना है ठीक है तो अब इस दोबाला ड्रॉ कर लेते हैं हम यह सर्कृट एंड यह रहा एंड यह वाला रिजिस्टन्स भी ऐसी रहा ठीक है अब यहां पर हमने यह दोनों को सॉल्व किये थे तो इसकी जगा एक सर्कृट बनाएंगे जो जैसे हमने नाम दे दिया है और एक्विवेलेंट का इसे यह तरीके बना लेते हैं तके ठीक है एंड यहां पर एक रिजिस्टन्स और था जो कि जॉइंट वावर थींग के साथ तो आप ने देखा जो यह कॉंबिनेशन है यह किसके अंदर है सिरीज के अंदर है ठीक है तो आप सिंपल यहां पर क्या करना है एड करना है तो एक यहां पे आल हुर्च ट्रिपल प्राइफ का नाम दे रहता हूं गयर तो इसकी वैलियो हमारे पास आई था वह वह त्यों है ते इसकी हमार्यों सिख सॉंप ठीक है और यह हमारे पास वैलियो आ गई है मैंग अब एक देख रहते हैअ अ कि यह 2 वइन रहत तो यहां पर वाले लिख रहते हैं यह 4 है यह 8 है और यह 2 है ठीक है तो जब हम इनको solve परेंगे परदल सीरीस combination है तो 2 प्लस 2 4 हो जाएगा तो 2 प्लस 2 is equal to 4 ohm तो आर ट्रिपल प्राइम हमारे पास आ गया है 4 ohms ठीक है अब दोबारा एक मतबद circuit draw किया जाएगा किस तरना यह circuit draw किया है इसकी जागए एक single circuit आ गया है तो यह हमारे पास आ गया है 2 oh sorry 4 यह 4 आ गया है and then this is also 6 यह 6 ohm आ गया and this is 4 and this is 8 अब हमने solve कर रहा है 4 और 6 जैसे का आप देख सकते हैं जो यह combination है 4 and 6 सा यह parallel combination में है तो then अब हमने इसे नाम दे दिया अगर आप चाहें तो आर वन प्राइम दुबालरा इसको start कर तक ने नाम देखे आर वन प्राइम ठीक है तो यह supposition होती है basically अब इसे solve करते है 6 into 4 upon 6 plus 4 तो यह किसना होगे 2 24 divided by 10 जब हम इसे solve करेंगे और यह math का easy rule है जब 10 आ जाता है तो it's mean कि यह experiment में चले जाएगा तो इसे in short हम 2.4 लिख सकते है ठीक है basic math then अब हमने क्या करना है एक इसी तरह single equivalent circuit इसका बनाना है जो कि बिल्कुल simplified form होनेगी अब इसकी जगह एक resistance और एक जगह यह तो यह हमारे पास आया था 2.4 and this is 4 and this is 8 तो अब आप देखा कि पूरा पूरा resistance है यह single circuit बन गया और यह series combination बन गया है simple अब हमने add करना है अब हम R equivalent निकल रहे है R equivalent हमारे पार कितना आ गया 4 plus 2.4 plus 8 हम जब इने plus करेंगे तो हमारे पास answer आएगा 14.4 यह हमारे पास R equivalent आ गया यह simple circuit था जिसके दर यह हमने R equivalent निकाला अब हम बढ़ते हैं अपने next question की तरफ जो के हमारे पास practice problem है practice problem 2.9 ठीक है जिसके अंदर हमने देखा सबसे पहले circuit analyze किया कि circuit के stack को है तो इसके अंदर भी series parallel combination मुझूद है तो अब हमने यहां पर start करना है सबसे पहले अच्छा आपको एक बात और बता दूँ जहां पर यह R equivalent लिखावा हो हमने उसके opposite side से अपना circuit को transform करना होता है its mean कि अगर R equivalent यहां लिखावा है तो इसके left side इसके right side से opposite direction से हमने circuit को solve करना है means कि इस direction से हमने circuit को solve करना है ठीक है चाले भी start करते हैं यह सवाल सबसे पहले हमने देखा कि यह 3 resistance है 8, 10 and 6 यह किसके नदर joint है series के नदर joint है तो its mean कि अगर मैं यहां लिख दूँ 8 ohms 10 ohms 10 ohms and 6 ohms are in series ठीक है तो आर प्राइम का मैंने नाम दे दिया 8 प्लस 10 प्लस 6 जो के बराबर होगा हमारे पास 24 के ठीक है and अब हमने circuit draw करना है और circuit हर बारी में draw करना लागी है ताके समझने के लिए भी असान रहेगा और हर circuit के एक number होते है तो circuit बनाना नहीं भूलना है अब हमने इस form को solve यह था तो इसकी जगा हम एक और प्राइम कर दिया यह से हमने नाम दिया था ठीक है जो के बराबर है 24 के 24 आगे हमारे पास and this is 12 and this is 4 यह भी 4 है and this is 3 ठीक है and this is 6 तो अब सिंपल अब आपने देखा यह हमारे पार प्राइल में connected है ठीक है जब भी प्राइल में connected है तो इसको हम इस तरह कर सकते हैं का जो के और डाबल प्राइम है हमारे पास यह 12 and 24 प्राइल में connected है तो 12 into 24 and divided by 12 plus 24 which is 12 into 24 divided by 36 ठीक है तो आपने सिंपल इसको calculator से कट कर लेना है and आपके पास answer आजाएगा this तो आपके पास atoms answer आगया है जिसे आप चाहें तो calculator से भी कर सकते हैं ठीक है and अब हमने solve करना है दुबारा इसे अब दुबारा एक circuit बनाना है draw करना है यह four arms यह six arms का अगे यह three arms का यह four six and three and this is four और यहाँ पे एक इंका equivalent r double prime जो के eight आया है ठीक है आपके पास यह आगया और यह हमारे पास हार equivalent है then आप आपने four और eight को add के जैसे के series के अंदर है ठीक है तो आपके पास simple और triple prime जो आयाएगा वह four plus eight जो के बरावर है twelve के ठीक है यह twelve arms आगया हमारे पास अब इसी तरह दुबारा circuit आपने transform करना है यह काम बहुत easy है और बहुत असानी से काम हो जाता है बस आपके series और parallel के concept बहुत अच्छी होने चाहेंगे इसके अंदर then यह circuit बहुत easily solve हो जाता है then अब हमने इससे दुबारा r1 prime का नाम दे दिया ठीक है आज चाहें तो r4 time prime कर दें ठीक है यह r1 time prime कर दें अब आपने देखा कि यह दुबारा series parallel combination के अंदर आ गए तो आपने आपे दुबारा parallel combination लगाने है तो parallel combination क्या है हमारे पास 12 into 6 divide by 12 plus 6 which is 18 ठीक है तो 6 on the 6 and 6 3 the 18 जब इसको cancel out करेंगे तो 4 आगे हमारे पास तो in short just r1 हाया है r1 prime पर आया है हमारे पास वह आजा है 4 ohms ठीक है अब दुबार आमने circuit transform कर किया this और इसकी जगए एक r equivalent एंड एक resistance और एंड इस इस आवर r equivalent ठीक है तो यह हमारे पास था 4 and this is also 4 and this is 3 अब आपने देखा कि तीनों के तीनों डिस्टोर स्रीज के अंदर joint है तो आपने simple r equivalent लिख दिया 4 plus 4 plus 3 which is 11 oms ठीक है तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा answer है वो बिलकुल exact आगया है 11 oms तो हमारा answer भी verified है तो आपको वीडियो समझ आई होगी और इसके अंदर आप series और parallel combination के concept को अच्छा करना है build up करना है इसके formula याद हो कि resistance अगर series के अंदर होगी इसको भी एक डगा लिख लेते हैं हम अगर series है तो resistance simple sum होगी ठीक है अगर resistance parallel में है then आपने resistance का एक formula याद रखना है यसे दो resistance के लिए r1 r2 divided by divided by r1 plus r2 ठीक है तो यह simple सा formula है जोके आपने याद रखना है इन दोनों के लिए आपने लिए आपने योगी अलाहफिस